Hello friends, welcome to our channel Current Affair Updated. This is Dewashish Awasthi. जैसे आपको पता होगा हमने एक नई सीरीज स्टार्ट की थी, that is the 10 AM 10 question series. तो उसका मैं आपके सामने वीडियो 3 लेके आया हूँ। Uh, तो आप लोगों ने इसको बहुत पसंद किया जा रहा है इस वीडियो को, इसलिए हम इसको हमेशा कंटिन्यू रखेंगे। तो आज हम वीडियो 3 में स्टार्ट करते हैं अपने पहले क्वेश्चन के साथ। और पहला क्वेश्चन, uh, इजी भी हो सकता है, डिफिकल्ट भी हो सकता है, बट क्वेश्चन है which among the following Indian patriots, याद रखिएगा, died in jail due to hunger strike. तो याद रखिएगा कौन से इंडियन फ्रीडम फाइटर थे, याद रखिएगा, जिनकी डेथ हो जाती कहां पर, जेल में ड्यू टू हंगर स्ट्राइक। मैंने उनकी इमेज भी आपके सामने बना रखी है, ठीक है। अ, तो इसमें ऑप्शन है सुभाष चंद्र बोस, अ, भगत सिंह, जतिन दास या Bipin Chandra Pal. So this is a important question. इनकी 63 डेज इन्होंने फास्ट रखा था, हंगर स्ट्राइक में थे ये एक, अ, जेल में, और उनकी डेथ हो जाती है। इनका आंसर जो है that is C, that is Jatin Das. मैं आपको जतिन दास के बारे में बताऊं, एक्चुअली जतिन दास बहुत फेमस पर्सनालिटी हैं। इनको अरेस्ट किया गया था 14 जून 1929 में, ओके, और 63 डेज इन्होंने हंगर स्ट्राइक की थी, जिसके बाद इनकी डेथ हो जाती है। और हंगर स्ट्राइक की क्यों थी, ठीक है, तो याद रखिए हंगर स्ट्राइक इसलिए की थी क्योंकि जो इनके साथ रेवोल्यूशनरीज थे, ओके, उन्होंने हंगर स्ट्राइक इसलिए स्टार्ट की थी, लाहौर जेल में ये हंगर स्ट्राइक स्टार्ट हुई थी और उनकी डिमांड थी कि बेटर ट्रीटमेंट हो जेल में, ठीक है, मतलब they wanted a life of, याद रखिए they wanted to be treated as political prisoner, political prisoner की तरह उनको ट्रीट किया जाए, okay, so they demanded a better treatment in jail. तो उसके लिए इन्होंने हंगर स्ट्राइक रखी और उस हंगर स्ट्राइक में विद इन 63 डेज, अ, जतिन दास की डेथ हो जाती है, ओके। इनको ऑफकोर्स अरेस्ट तो 1929 में किया गया था। क्यों अरेस्ट किया गया था, अ, जतिन दास को, इसका रीजन है, अ, रीजन है इसका मैं बताऊं, Lahore conspiracy case. What is this Lahore conspiracy case? मैं आपको थोड़ा बैकग्राउंड में ले जाऊं। india में साइमन कमीशन आती है, ऑफकोर्स 1928 में आती है, उसका बहुत ज़्यादा रिवोल्ट होता है। उसमें रिवोल्ट करने वाले एक बहुत फेमस पर्सनालिटी रहती है जिसका नाम था, अ, भ-, लाला लाजपत राय, ओके। लाल, लाला लाजपत राय साइमन कमीशन का बहुत ही, अ, उनके अगेंस्ट में रहते हैं, ओके, और जिसकी वजह से जब वो लाहौर में उसके अगेंस्ट, याद रखिएगा, अ, रिवोल्ट करते रहते हैं अगेंस्ट साइमन कमीशन, तो वहां पर जो वहां के एसपी थे, जो वहां के इंचार्ज थे, उनका नाम था स्कॉट, उन्होंने वहां पर लाठी चार्ज करवा दी, जिसकी वजह से रिमेंबर लाला लाजपत राय की डेथ हो जाती है। ये चीज सुन के भगत सिंह को अच्छा नहीं लगता है, and Bhagat Singh and his team finally try to eliminate Scott, okay, वो स्कॉट को एलिमिनेट करने का प्लान बनाते हैं, बट एक्चुअली वो स्कॉट को एलिमिनेट नहीं कर पाते हैं, वो उसकी जगह याद रखिएगा सॉन्डर का मर्डर कर देते हैं, ओके। तो ये था, तो याद रखिएगा, तो सॉन्डर का मर्डर हो जाता है, ओके, बट वो पकड़े नहीं जाते हैं, रिमेंबर, वो वहां से भाग भी जाते हैं। बट आफ्टर क्या होता है, अ, फिर 1929 में एक बहुत फेमस केस है, उन्होंने दिल्ली असेंबली में बॉम्ब फेंक दिया था, okay, that was not harmful bomb, okay, just ये बताने के लिए कि we wanted, मतलब जो उनकी आवाज़ थी, they wanted कि हम जेल में जाके उस, अ, अपने प्रोटेस्ट को कंटिन्यू रखें, तो वो एक बॉम्ब फेंकते हैं which is not harmful in Delhi assembly, okay, तो उन पर ट्रायल हो रहा था, कहाँ पर, उस बॉम्ब के केस पर। ओके, तो रिमेंबर बॉम्ब के केस पर जो उन्होंने दिल्ली में फेंका था उस पर ट्रायल हो रहा था भगत सिंह पे, बट जब वहाँ पर वो जाते हैं तब पता चलता है इन्होंने सॉन्डर का जो मर्डर हुआ है वो भी भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव ने किया है, जिसकी वजह से याद रखिएगा they were also hang to death, तो उनको फांसी की सजा भी मिलती है। तो लाहौर कंस्पिरेसी याद रखिएगा that is related to what, that is to murder of Saunders. But याद रखिएगा यहाँ पर उनको कोई बेसिक कोई important, uh, डिफिकल्ट पनिशमेंट नहीं मिल रही थी for the case of Delhi assembly, but वहाँ पे पता चलता है कि, uh, उन्होंने मर्डर किया है सॉन्डर का, तो उनका केस चलने लगता है, जो लाहौर कंस्पिरेसी का केस था वो उन पे चलने लगता है। Okay, so remember, uh, this is a whole issue. आपको याद रखना है जतिन दास को भी इसीलिए अरेस्ट किया गया था रिलेटेड टू लाहौर कंस्पिरेसी कि किसने मर्डर किया है, to find it out the personality, इसलिए इनका भी अरेस्ट किया गया था जतिन दास का। बट, uh, वहाँ पर उनकी डेथ क्यों होती है वो मैंने आपको रीजन बता दिया। तो कनेक्शन याद रखिएगा भगत सिंह से रिलेटेड है, but answer is what, that is Jatin Das. Okay, हम नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। Uh, सेकेंड क्वेश्चन डायरेक्ट क्वेश्चन है, इनमें से पूछा गया है which among the following lakes are located in Andhra Pradesh. Andhra Pradesh में कौन सी लेक लोकेटेड है, चिलिका, कोलेरू या पुलिकट लेक? इसका आंसर जो है मैं आपको बता दूँ, Chilika is the largest lake of India which is located in Odisha. तो अगर पहला ऑप्शन गलत है इसका मतलब आपके पास तीन ऑप्शन बचते हैं, बी सी डी। इसका आंसर जो है that is D, Kolleru and Pulicat, both lakes याद रखिएगा are there in Andhra Pradesh. ठीक है, मैं दोनों की लोकेशन आपको बता देता हूं मैप में। तो Kolleru lake, this is a map of Andhra Pradesh. Okay, this is your Kolleru lake, okay, and this is your Pulicat lake. तो आप पुलिकट लेक देख सकते हैं, तमिलनाडु की बॉर्डर के साथ है। Okay, but these are two very famous lake of what, that is of Andhra Pradesh. Okay, so answer is what, that is 2 and 3। Okay, next question में आते हैं। Uh, next question, uh, that is, uh, very easy but typical भी है। Uh, which among the following fundamental rights has been most controversial? ऐसी कौन सी फंडामेंटल राइट थी जो बहुत कंट्रोवर्शियल थी? बट मैं बता दूं right now it's not a fundamental right also. तो answer is, uh, that is right to property. Earlier it was a fundamental right, okay, but now it has been removed as a fundamental right. याद रखिए फंडामेंटल राइट से इसको हटा दिया गया है through 44th Constitutional Amendment Act 1978. याद रखिए 1978 में इसको right to property was removed from a fundamental right and was shifted to article number 300 capital A. ठीक है, अब आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएँगे क्या आर्टिकल नंबर 300 कैपिटल ए किस पार्ट में मेंशन है। Okay, so comment in the box कि 300 ए किस आर्टिकल में, किस पार्ट में मेंशन है। Okay, so now it is of course a constitution right तो अभी भी है, but now right to property is not a fundamental right. तो बहुत कंट्रोवर्सी में रही है फंडामेंटल राइट। ओके, स्टार्टिंग से ही अगर अपन देखें इश्यूज देखें फंडामेंटल राइट और डीपीएसपी पे, तो इस पे बहुत कंट्रोवर्सी रही है, but now it's not a fundamental right. Okay, so remember इस answer would be B, that is right to property. Okay, नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, question number 4, who wrote the national anthem of India? बहुत इजी क्वेश्चन है। नेशनल एंथम किसने लिखा? Maximum people know, that is D Rabindranath Tagore, ठीक है। और नेशनल एंथम भी आपको पता होगा, that is Jana Gana Mana. Okay, but मैं इसके बारे में थोड़ा डिटेल बताऊं आपको। uh, जन गण मन जो है of course it was written by Rabindranath Tagore, but याद रखिएगा जो जन गण मन हमारा नेशनल एंथम बना, एक्चुअली ये 5 स्टैंजास का था, जिसका फर्स्ट स्टैंजा सिर्फ हम, हमने नेशनल एंथम में लिया हुआ है। और याद रखिए इसको हम 52 सेकेंड, this is important, 52 seconds में हम इसको प्ले करते हैं, इसको सिंग करते हैं नेशनल एंथम को। और first time it was sung in Calcutta, date याद रखिएगा 27 दिसंबर 1911, this is important, 27 December 1911 in Kolkata it was first time sung. Okay, so this is important. आप मुझे बताइए national song is written by whom और फर्स्ट टाइम इसको कहां पर संग किया गया था, उसका year और प्लेस मुझे आप मेंशन बताइए, कमेंट बॉक्स में करिए। याद रखिए क्वेश्चन है नेशनल एंथम नहीं नेशनल सॉन्ग। ओके, तो दोनों आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। This is a very important question, बहुत सी pcs में क्वेश्चन पूछा गया है। Actually which among the following term, ऐसा कौन सा टर्म है which has lots of significance, याद रखिएगा related to what, resource management. और ये टर्म जो है मैं बता दूं उसको कॉइन किया गया था ब्रुंडलैंड कमीशन रिपोर्ट में। Okay, so this is important, remember Brundtland commission report में इसको वर्ड को रखा गया था। ऑप्शन आपके सामने है, इसका आंसर जो है that is B, sustainable development. Okay, तो याद रखिए this is a very famous term. Okay, आपने सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स पढ़ा होगा जो अभी चल रहे हैं, उसका टारगेट 215 से 2030 तक है। आपने सुना होगा 17 एसडीजी गोल्स हैं, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं। तो अगर आप इस लेक्चर को देख रहे हैं तो मेरे लिए एक इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको होमवर्क दे रहा हूँ, SDG that is sustainable development goals के 17 गोल्स हैं। आप मुझे कमेंट बॉक्स में ये 17 गोल्स लिख के बताइए, it's going to be very typical. Okay, comment box में लिख सकते हो तो एटलीस्ट अपनी कॉपी में जरूर प्रैक्टिस कर लो। ये गोल्स मैं बताऊं एग्जाम में डायरेक्ट पूछे जा रहे हैं। ओके, किसी भी pcs की प्रिपरेशन कर रहे हो तो डायरेक्ट क्वेश्चन एग्जाम में आ रहा है, so that is why it is important. Okay, तो of course first time it was termed by in this report. ये रिपोर्ट में आपको बताऊं एक्चुअली इस कमीशन uh, का नाम पहले था world commission on environment and development. It was याद रखिए established by UN in 1983, but इस कमीशन के जो हेड थे वो नॉर्वे के प्राइम मिनिस्टर थे, the former prime minister of Norway, जिनका नाम याद रखिएगा दैट इज ब्रंडलैंड था, जिसकी वजह से इस कमीशन को ब्रंडलैंड कमीशन भी कहते हैं हम। Okay, that is why the commission is famous. Okay, और it has release its report, उन्होंने अपनी रिपोर्ट रिलीज की जिसको हम ब्रंडलैंड रिपोर्ट कहते हैं 1987 में। और आज इसी को हम, इसी रिपोर्ट ने एक फेमस टर्म दिया that is known as sustainable development. This question also came in UPPCS. Okay, so that is why it is also important question. तो यार 1987 में first time SG sustainable development word has been used. Okay, और किस कमीशन में वो मैंने आपको बता दिया। और मुझे एसडीजी गोल्स आप जो है 17 गोल्स को कमेंट बॉक्स में लिख के बताएँगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which among the following imaginary lines join places with the same level of rainfall. मतलब ऐसी फॉर एग्जांपल यहाँ पर उतना ही अमाउंट ऑफ रेनफॉल हुआ है, यहाँ पे भी रेनफॉल सेम हुआ है, तो ऐसे ये पॉइंट ए दे देते हैं, इसको बी दे देते हैं, फॉर एग्जांपल इसको अपन मर्ज कर देते हैं, तो ऐसे अपन एक लाइन डेवलप कर लेंगे फॉर एग्जांपल, उसको हम क्या कहते हैं उन लाइन्स को, याद रखिएगा हाइसोहाइट्स लाइन्स इनको हम कहते हैं, दैट इज हाइसोहाइट्स लाइन, ठीक है। तो याद रखिएगा अगर सेम अमाउंट ऑफ रेनफॉल कहीं पर हो रही है, वो ऐसे पॉइंट्स को हम ऐड कर दें तो जो लाइन डेवलप होती है तो वो अपन को याद रखना है। Answer is A, that is isohyet, ठीक है। इज ऑल्सो नोन एज, याद रखिएगा ऑफकोर्स आइसोहाइट लाइन, ये पॉइंट क्या है, मैप में हम क्या कहते हैं, आप देख सकते हैं मैप पे हमने पॉइंट बना लेते हैं, ठीक है। इट्स अ मैप, ये लाइन जो है ये एक मैप में होती है which connects points that have same amount of what, that is the rainfall precipitation at a given period of time, ठीक है। तो पर्टिकुलर स्टॉर्म आया है फॉर एग्जांपल, तो उस टाइम पर बराबर रेनफॉल, इक्वल रेनफॉल कहाँ कहाँ हुई है मैप के अकॉर्डिंग हम उसको एक लाइन ड्रॉ कर लेते हैं, तो वो आपको याद रखना, that was question was asked, okay. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, that is question number seven. Direct question, एक नेशनल पार्क पूछा है, very famous for elephants also, याद रखिएगा जालदापारा नेशनल पार्क, ओके। याद रखिए Jaldapara national park is very famous national park, located in which state? Direct question है, answer is West Bengal, that is option number A. Remember this is very important national park, okay. Next question है, ये भी important एक हिल्स पूछी मैंने आपसे, एग्जाम में आ सकती है, बाबा बुदान हिल्स। मैं आपको अब इसके बारे में बता दूं, ये हिल्स वेरी फेमस है आयरन के लिए, ओके। तो आपको बताना है बाबा बुदान हिल्स कहाँ पर है, लोकेशन क्या है इसकी। तो इसकी ऑप्शन है आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, कर्नाटक एंड गुजरात। तो answer is that is C, Karnataka is the answer. Remember this is one of the famous hills of Karnataka, okay. तो डायरेक्ट एग्जाम में क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है, ओके, तो याद रखना आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन नाइन्थ में आते हैं अपन, ठीक है। यहाँ पे पूछा गया है amalgam is a term use for an alloy of course of a metal with. तो याद रखिए अमलगम एक एलॉय है, वो किस दो मेटल के साथ मिलता है, तो एक मेटल हो सकता है, उसका दूसरा कंपलसरी क्या होगा? Option would be copper, mercury, lead या एल्यूमिनियम। तो याद रखिएगा एलॉय ऑफकोर्स मिक्सअप होता है टू मेटल्स का, तो उसका आंसर है B mercury. Mercury is essential, remember. So amalgam के साथ मरकरी का होना बहुत जरूरी है, तो answer is what, that is B mercury, okay. So remember answer is what, that is B mercury. And the last question again from a very important question, ये क्वेश्चन ये है कि एक historical movement was built, okay, to commemorate the visit of King George five and Queen Mary to Bombay. ये दोनों बहुत फेमस पर्सनालिटी हैं, ये india में 1911 में आए थे, ओके, और इनके टाइम पर एक इंपॉर्टेंट मॉन्यूमेंट कंस्ट्रक्ट किया गया था, उसका नाम क्या है? ऑप्शंस आपके सामने लिखे हैं। Answer is B, that is Gateway of India. Gateway of India की मैं आपकी बात करूं, of course Gateway of India आप सबको पता होगा, it is located in Mumbai. In 1911 में कंस्ट्रक्ट किया गया था गेटवे ऑफ india, और इसके बारे में आपको बताऊं, जब ये आए थे भारत में, ओके, तो उस टाइम पे जो पार्टीशन ऑफ बंगाल हुआ था, ओके, तो इन्होंने पार्टीशन ऑफ बंगाल को कैंसिल कर दिया था। तो this is also important, partition of Bengal was cancelled by whom? That is by these two people, remember the George five and Queen Mary. Okay, plus इन्होंने india में जब आए थे इन्होंने कैपिटल भी शिफ्ट कर दी थी। पहले india की कैपिटल वाज वेस्ट बंगाल, उसको याद रखिए, उसको जो कैपिटल थी वेस्ट बंगाल में कैलकाटा कैपिटल थी, कैलकाटा से कैपिटल दिल्ली शिफ्ट कर दी थी, याद रखिएगा। इसका आंसर 1911 में कैपिटल शिफ्ट हुई थी। तो remember these are the two important decisions. और ये जो गेटवे ऑफ india है, it was constructed because they arrive from Bombay, इसलिए ये कंस्ट्रक्ट किया गया था। ओके, तो यहाँ पर हमारे 10 क्वेश्चन आज के कंप्लीट होते हैं। I hope, uh, you have done the questions. Okay, आपको कुछ सीखने को मिला होगा, मे बी ब्रिटलैंड कमीशन से आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मिले होंगे, लाहौर कंस्पिरेसी से आपका कुछ कनेक्शन आपको लिंकअप हुआ होगा। तो these are the certain questions, okay, जिनकी बैकग्राउंड लिंकेज भी मैंने आपको बताई है, तो आप उसको ज़रूर याद रखें। questions ऑलरेडी इसमें जो मैं कराता हूँ ये ऑलरेडी एग्जाम्स में आए हुए क्वेश्चन है। सो रिमेंबर, लेवल आपको ईजी भी लग सकता है, डिफिकल्ट भी लग सकता है, ये all it's all about your studies. Okay, अगर आपका स्कोरिंग 5 भी आ रही है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप प्रैक्टिस करते रहें, इंप्रूव होगा score. But people who are scoring in this test, in this test the cut the cut off is 8 marks. Okay, मतलब 8 questions वुड बी राइट, तो you can clear the exam. मैं हर बार हर सीरीज में अपना एक कट ऑफ बताता हूं, तो according to this level 8 is the cut off. तो जिन्होंने 8 या 8 से अबव स्कोर किया है उन्होंने इस सीरीज को, आज की थर्ड सीरीज को भी क्वालिफाई कर लिया है। तो अगर आप ऐसे ही, अ, सीरीज को कंटिन्यू करना चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट शेयर जरूर करें और ज़रूर बताएं अगर आपका पुअर स्कोर भी है तो आप लिख सकते हैं, अगर हम उसमें कुछ आपकी हेल्प कर सकते हैं, will definitely help you. Thank you.